नमस्कार दोस्तों मैं रेशम खान आप सब का स्वागत करती हूँ दोस्तों मैंने देखा है कि कुछ लोग मुटापे से परिशान है लेकिन एक दवा ऐसी है जिससे वो बिलकुल अंजान नहीं है जी हाँ उस दवा का नाम है मेथी जी हाँ आपने यह नाम जरूर सुना होगा मेथी का सेवन करके आप अपने बढ़ते वजन से छुटकारा पास सकते हैं बस आपको यह ध्यान देना है कि इसका उपयोग कैसे करें तो देखिए हमारा यह वीडियो दोस्तो मेथी ऐसा आहार है जो आपके बलड पैशर, मुटापा और मदू मेह जैसी बिमारियों को दूर भगाने में आपकी बहुत मदद करता है साथ ही कुछ लोगों को फूग बहुत ही जल्ली जल्ली लगती है अगर वो मेथी का सेवन करें तो उनकी बार-बार खाने की आदत कम हो सकती है अगर आपको कबज है तो मेथी को पानी में भिगोकर कुछ देर बात खाएं तो फाइदा ज़रूर होगा क्योंकि इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है अब आएए दोस्तों यह जानते हैं कि मुटापा दूर करने के लिए मेथी को किस प्रकार से उप्योग गया जाता है नमबर एक शेहद को एक कब ग्रीन टी में डाले और साथ ही नीमू का रस इसमें मिला दे और उपर से पिसी हुई मेथी का पाउजर डाले फिर इसे रोजाना सुभा खाली पेट पिए इससे आपका वज़न जल्दी कम होगा नमबर दो मीथी की चाय मीथी को जरा सा पानी में डाल कर पीस ले एक कब पानी घौला कर चाय पत्ती, मीथी पाउजर, डाल चीनी और अद्रक डाल कर पका ले इस चाय को पीने से मोटापा, ब्लड प्रेशर, कंट्रोल होता है और खाना भी आसानी से हजम हो जाता है नमबर तीन, एक किलास में मुठी भर मीथी के दाने भिगो कर रख दे, सुभाई से खाए इससे आपको भूख कम लगेगी और मुटापा घर जाएगा नमबर चार, अंकुरित मीथी में विटामिन और मिनरल जादा होता है इससे सुभा खाली पेट खाए तो आपका वजन कम होगा नमबर पाँच, मीथी के दाने, मिक्सी में पीस कर गुनगुने पानी में खाए तथा आप किसी सबजी में भी डाल कर इसे खा सकते है इससे भी मुटापा कम हो सकता है तो दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक वज सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे